हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? Welcome back to the channel. मेरा नाम है Abdul और आज की इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं TCS की तरफ से अपडेट। TCS ने Freshers के लिए अपडेट निकाली है और अगर आप रिसेंटली पास आउट हो तो आप भी यहां पे अप्लाई कर सकते हो। इस वीडियो को एंड तक देखना, डिटेल में समझेंगे जॉब डिस्क्रिप्शन क्या है, किस तरीके से अप्लाई करना है। ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके ही आपको अप्लाई करना रहेगा और सारी चीजें मैं आपको इस वीडियो में शेयर करने वाला हूं। तो बस आपसे एक रिक्वेस्ट है, एंड तक वीडियो में बने रहिए। तो आइए आज की इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। सबसे पहले तो समझेंगे कि इस अपडेट में क्या है, क्वालिफिकेशन, इंपॉर्टेंट डिटेल्स क्या दी हुई है एंड अप्लाई करने की प्रोसेस, जॉब डिस्क्रिप्शन सब कुछ देखेंगे। बाय the way, पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर देना ताकि किसी भी तरीके की जॉब अपडेट आपसे मिस ना हो। और वीडियो में आगे बढ़ रहे हो तो लाइक भी कर दीजिए साथ में। सो, यहाँ पे जैसे ही हम इस अपडेट के पेज को ओपन करते हैं TCS का, तो जॉब डिस्क्रिप्शन को पहले देख लेते हैं। जॉब डिस्क्रिप्शन में इन्होंने कहा है कि भाई आपकी जो मेन रिस्पॉन्सिबिलिटी रहेगी वो facility management, cafeteria management, vendor management and finance, budget. आपको यहाँ पे जो है मैनेज करना रहेगा इन सारी चीजों को। यहाँ पे काम नहीं, कैफेटेरिया मैनेजमेंट का है तो आपको यहाँ पे जो है टेबल वगैरह साफ नहीं करना है, आपको उसको मैनेज करना रहेगा। क्लीनिंग के कॉन्ट्रैक्ट्स, बहुत सारी चीजें रहती है वो आपको मैनेज करने रहेगी। तो की रिस्पॉन्सिबिलिटीज यही रहेगी। साथ में इन्होंने जो है deliverables, day to day operation requirements हो गई, यहाँ पे आपको एडमिनिस्ट्रेटिव प्रोफेशन है उसमें आप परस्यू करने वाले हो तो आपको यहाँ पे जो है उसमें कुछ ना कुछ नया सीखना, इनोवेट करना, ये सब करना रहेगा। तो आपकी जो मेन चीज है आपकी जॉब में रहेगी ना वो ये है और ये यहाँ पे मेंशन की हुई है। तो आप एक बार इसको रीड कर लीजिए, स्क्रीन पे दिख रहा होगा। अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पार्ट पे कि यहाँ पे जो है eligibility criteria क्या है। तो eligibility criteria की बात कर लेते हैं तो इन्होंने बताया हुआ है कि फुल टाइम अगर आपने BCom, BBA, BMS graduation complete कर लिया है और अगर आपने ये ग्रेजुएशन 2022 या 23 मतलब कि अभी रिसेंटली भी आपने कंप्लीट किया है, आप अप्लाई कर सकते हो। साथ में इन्होंने परसेंटेज का क्राइटेरिया 60% का है। हाईएस्ट क्वालिफिकेशन के अंदर इन्होंने जो है यहाँ पे कोई एक्सटेंडेड एजुकेशन को नहीं बोला है, आप यहाँ पे इसके बिना अप्लाई कर सकते हो, बस बैचलर्स है आप एलिजिबल हो। अच्छा, यहाँ पे एक चीज आप में से बहुत सारे रीड करके आएंगे कि एक्सपीरियंस का है, अप टू 2 इयर्स एक्सपीरियंस। इसका मतलब क्या होता है मैं समझा देता हूं। आपके पास ज्यादा से ज्यादा 2 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, मतलब कि आप फ्रेशर हो चलेगा, ज्यादा से ज्यादा 2 साल का एक्सपीरियंस होगा चलेगा। अब इसमें Freshers एलिजिबल होते हैं, इसको आप उल्टा मत लीजिए। अब यहाँ पे सीधी सी बात है, जिसके पास 2 साल का एक्सपीरियंस होगा वो एंट्री लेवल जॉब में आएगा क्यों, इन्होंने भी क्यों कंडीशन लगाया नहीं पता, लेकिन Freshers एलिजिबल है। अब यहाँ पे बैकलॉग्स के अंदर का है, कोई भी बैकलॉग नहीं होनी चाहिए, सारे फुल टाइम कोर्स होने चाहिए, जो भी आपका टेंथ ट्वेल्थ बैचलर्स हुआ है वो सब फुल टाइम होने चाहिए। एज लिमिट की बात करें मैक्सिमम 26 है, मिनिमम 18 है। वर्क एक्सपीरियंस का मैंने आपको अभी समझा दिया, I hope आपको ये चीज क्लियर हो गई होगी। अब नेक्स्ट आते हैं कि भाई अगर आप अप्लाई कर रहे हो तो किस तरीके से अप्लाई करना है और ये है क्या। TCS की तरफ से ये Off Campus Hiring है और इसकी जो लास्ट डेट है वो इन्होंने बता दी है 29 जून है और ये जो इसकी टेस्ट होने वाली है वो फिफ्टींथ जुलाई को होगी। तो ये सारी चीजें इन्होंने ओपनली मेंशन कर दिया। अब मैं जब आपको वीडियो प्रोवाइड कर रहा हूं करीब करीब इक्कीस बाईस जून हो चुका है, आपके पास सात से आठ दिन अभी भी है अप्लाई करने के लिए। यहाँ पे अप्लाई करने की कोई भी फीस नहीं है, तो इस झमेले में मत पड़ना। कोई भी आपसे फीस मांगे तो भाई उसको दे मत देना। TCS के नाम से काफी सारे कुछ ना कुछ ईमेल आईडीज बना लेते हैं एंड आ जाते हैं, तो ऐसे चीजों में मत पड़ना। TCS वक्त ऐसी कोई भी कंपनी पैसे नहीं मांगती है। अब अप्लाई कैसे करना है वो देख लो। यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप पोर्टल इन्होंने दिया है, इनका खुद का पोर्टल है, वहां पे जाके आपको अप्लाई करना रहेगा। अब यहाँ पे दो सिनारियो है, एक तो जिन्होंने ऑलरेडी नेक्स्ट स्टेप पोर्टल पे वन टाइम रजिस्ट्रेशन कर दिया है और एक जो नए यूजर्स है, तो आपको यहाँ पे रजिस्टर्ड यूजर हो तो डायरेक्टली जाके अप्लाई कर देना है। इसमें बहुत ज्यादा कुछ हार्ड नहीं है, फिर भी आप इनके कस्टमर सपोर्ट को कॉल कर सकते हो अगर आप करना चाहो, लेकिन पहले एक बार ट्राई कर लेना। अब नेक्स्ट आता है सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा और सैलरी वगैरह क्या मिल जाएगी। तो देखो, अगर आपका यहाँ पे सिलेक्शन होता है, सैलरी बहुत ज्यादा तो नहीं मिलेगी, लेकिन TCS का नाम है, आपको बीस से पच्चीस हजार के बीच में सैलरी मिल जाएगी। साल का ढाई तीन लाख का पैकेज ये ऑफर करते हैं एंट्री लेवल पे। लेकिन यहाँ पे टेस्ट पैटर्न और सिलेक्शन प्रोसेस जो है कंपेरेटिवली बाकी सबसे बहुत ईजी होगा। अगर बात करें ना तो तीन सब्जेक्ट रहेंगे, verbal, quant and reasoning. 65 minutes की ये एग्जाम रहेगी और ये तीन सेक्शन रहेंगे। बस ये टेस्ट है, आपको ये टेस्ट पंद्रह जुलाई को देनी है। अब इसमें बहुत ज्यादा प्रिपरेशन करने की जरूरत नहीं है, दो चार पेपर्स रेफर कर लो जो प्रीवियस ईयर TCS के है, आपका काम हो जाएगा। इतनी भी ज्यादा डिफिकल्ट नहीं रहेगी। मैं आपको अभी भी वापस दो बार एक ही एक ही स्टेटमेंट में दो बार मैंने ये चीज बता दी आपको। अब यहाँ पे अप्लाई करने की जो लिंक है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। जैसे ही आप क्लिक करोगे आपको TCS के लगती सारी इंफॉर्मेशन मिलेगी एंड वहां पे अप्लाई नाउ का बटन होगा जो आपको यहाँ पे लेकर आएगा। 29 जून से पहले अप्लाई कर देना अगर आप इंटरेस्टेड हो। बाकी सारी डिटेल्स डिस्क्रिप्शन में है। और हाँ, चैनल पे कोई भी तरीके की वीडियो मिस नहीं करना चाहते हो, सिंपली सब्सक्राइब कर लो ताकि कोई भी वीडियो मिस ना हो। शेयर करते रहो और बने रहो चैनल पे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।